अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आप सबकी दुआओं से मैं भी ठीक हूँ। और दिन का टाइम था, मैंने व्लॉग स्टार्ट किया तो दिन को ना अम्मी लोग बाज़ार गए हुए थे और फिर मेरी तबीयत हल्की सी जो है ना, मेरा ब्लड प्रेशर हल्का सा क्या इतना ज़्यादा लो था, तकरीबन फिफ्टी तक मेरा बीपी जो है ना चला गया था। इतना लो हो जाता है, इतनी तबीयत ख़राब हो जाती है। तो फिर ना अम्मी थोड़ी सी इस तरह की चीज़ें ले आई कि थोड़ा सा खा के थोड़े से नॉर्मल हो जाऊँ, क्योंकि हिम्मत तो थी नहीं, पर अल्हम्दुलिल्लाह से वो सारा कुछ ले आई थी। फिर दिन के टाइम हमने बैठ के खाया और काफ़ी जो है ना इससे तबीयत बेहतर हुई थी। तो उसके बाद जो है ना मैंने फ़ौरन से शॉवर लिया। अच्छा, जब भी आपकी तबीयत ख़राब हो ना या आप इस तरह से डल, थोड़ा सा डीमोटिवेट फ़ील कर रहे हो ना, तो फ़ौरन से अपने कपड़े निकालें, प्रेस करें और शॉवर ले लें। आप इतने फ़्रेश हो जाएंगे ना, कोई भी बीमारी हो आपको थोड़ी सी जो है ना वो एनर्जी लाजमी देगा ये काम। तो मैं भी ऐसे ही करती हूँ, जैसे ही मैं देखती हूँ ना कि बच्चे बस ऐसे ही घूम रहे हैं और मैं बस पड़ी हुई हूँ, तो फ़ौरन से जो है ना शावर ले लेती हूँ और फ़्रेश हो जाती हूँ, थोड़ी सी तैयार हो जाती हूँ, तो बड़ी अच्छी फीलिंग्स आती हैं फिर। अच्छा, उसके बाद ना किचन की हालत देख लें आप क्या हो गई थी। फिर उस सारे बर्तन को मैंने संभाल के सारे अच्छी तरह से वॉश कर लिए और फिर जो है ना अपने नेक्स्ट जितने भी काम थे उनको कंटिन्यू कर लिया था। देखिए, अगर आप जॉइंट फैमिली में है ना, तो अगर तो एहसास करने वाले हों तो बहुत ही खूबसूरत ज़िंदगी होती है जॉइंट फैमिली में। अगर लड़ाई झगड़े और इस तरह की चीज़ें हों ना तो फिर बहुत मुश्किल हो जाता है। अगर कोई एहसास करने वाला हो, अगर कोई केयर करने वाला हो ना, तो फिर बंदा बहुत ही इजी तरीके से बंदा रह सकता है। अब जैसे मेरी अम्मी सास हैं, माशाल्लाह से वो अभी थोड़ी सी एक्टिव हैं। इस तरह मतलब कितने काम ऐसे हो जाते हैं ना कि वो मेरे साथ होके सारे निपटा सकती हैं। बच्चों को नहला दिया, कुछ इस तरह के काम कर दिए। और जैसे कि अब मेरी तबीयत ख़राब थी, वो फिर बाज़ार से इस तरह की चीज़ें ले आई कि मुझे ना बनाना पड़े। तो ऐसे ज़िंदगी बड़ी खूबसूरत गुजरती है। अच्छा, उसके बाद केयरिंग जेठ और जेठानी भी हूँ तो फिर भी और अच्छे से जो है ना आपकी लाइफ और खूबसूरत हो जाती है, अगर प्यार मोहब्बत हो रिश्तों में और बच्चों में भी। और बच्चे, वो बच्चे जो उधर सऊदीया में है ना, जो चीज़ खाते हैं, जो उनको अच्छी लगती है वो यहाँ पे लाजमी बेचते हैं। अब ये खजूर देख लें, इतने मज़े की ये खजूर थी ना, तो ये बाजी को पसंद थी, तो साथ ही हमारे लिए भी उन्होंने भेज दी। इसको पता नहीं अम्मी शक्करी डेट्स कह रही थी, कुछ कह रही थी, पर बहुत मज़े की थी। उसके बाद बच्चों के खाने पीने की सारी चीज़ें उन्होंने भेजी। Thank you भाई बाजी, आप लोग व्लॉग देख रहे हैं तो।
अच्छा आजकल ना हम ऊपर शिफ्ट हुए हैं, यहाँ पे एसी भी है और उसके बाद जो है ना अम्मी इधर ऊपर ही होती है ना, तो मैं तो अकेली, फिर मैंने आपसे पिछले व्लॉग में बताया था मैं तो सोती नहीं। फिर अब जाके शाम के टाइम मुझे टाइम मिला कि मैं यहाँ ऊपर आई हूँ और यहाँ की थोड़ी सी डस्टिंग वगैरह की है, थोड़ा सा रूम साफ़ किया है क्योंकि रात को दोबारा से यहाँ पे आना है। और फिर मुझे पता है कि नौ दस बजे जब मैं यहाँ ऊपर आऊँगी तब मेरी एंड हुई होगी और मैं रूम नहीं साफ़ कर सकूँगी। तो फिर जो है ना साथ साथ ऐसे काम मैं कर लेती हूँ कि बाद में मुश्किल ना हो थोड़ी सी। अब अम्मी बच्चे यहाँ पे थोड़ी देर के लिए बैठेंगे और उनको मैंने रूम साफ़ करके एसी लगा के दे दिया। थोड़ी सी गर्मी थी, इतनी गर्मी नहीं थी, मतलब हब्स टाइप था ना, तो फिर बच्चे यहाँ पे सुकून से बैठ जाएंगे। सारा दिन वो जो है ना खेलते रहे हैं। अब मैंने उनको फ़ोन दिया थोड़ी देर के लिए, अब वो यहाँ रिलैक्स होके बैठेंगे। अब नीचे आई थी ना तो मेरा बड़ा बेटा वो आ गया, उसने कहा अब्बू कह रहे हैं मुझे जूस पीना है। अब्बू ने अभी खाना खाया था, चार बजे का टाइम था ना, बहुत लेट ही उन्होंने खाना खाया। फिर मैंने उनके लिए मैंगो शेक बना लिया, उस शुगर नहीं डाली बिल्कुल भी क्योंकि उनको शुगर है और ऑलरेडी उनके पास बहुत शुगर है। तो फिर जो है ना उसमें मैंने पीच भी ऐड कर दिया। इस तरह का जो है ना ड्रिंक बना के दे देती हूँ ताकि बड़े हैं, बुज़ुर्ग हैं, एज भी ऐसी होती जा रही है इनकी कि बस अल्लाह ताला इनको सेहत वाली ज़िंदगी दे। बड़ों की बड़ी ज़रूरत होती है घरों में, तो इस तरह से फिर जो है ना हम बस ख्याल ही रख सकते हैं, बाकी सेहत ज़िंदगी ये सब अल्लाह के इख्तियार में है। अल्लाह ताला सबको सेहत वाली ज़िंदगी दे। उसके बाद मेरे बेटे के लिए भी और अपने लिए भी ना मैंने शेक जो है ना बना लिया था क्योंकि मैंने आपको बताया ना दूध लाजमी लिया करें अपनी डेली रूटीन में, बहुत ज़रूरत होती है। अम्मी ने नहीं था पीना और फिर हम लोगों ने पी लिया। उसके बाद डस्टिंग के जितने भी कपड़े थे ना, शाम के टाइम जब मैं सारा किचन का काम ख़त्म कर लेती हूँ ना तो इस इनको मैं वॉश कर लेती हूँ। और जहाँ मुझे नज़र आ जाए ना कोई गंद या कुछ इस तरह का, अब जैसे ये यहाँ पे ना जब मेरी हेल्पर वो साफ़ करती हैं ना, मतलब बर्तन वॉश करती हैं, तो फिर उनसे काफ़ी छींटे पड़े होते हैं यहाँ पे क्योंकि वो तेज़ तेज़ बर्तन धोती हैं। और फिर मुझे आज टाइम मिला तो ये देखिए ऊपर भी इतनी ज़्यादा डस्ट मची हुई थी और शीशा भी इतना गंदा होया हुआ था, इसको भी मैंने साफ़ कर लिया। अच्छा होया हुआ था, मैं ऐसे बोलती हूँ, मेरे बहन भाई बड़ी मेरी मिस्टेक्स निकालते हैं व्लॉग्स में। <laughs> अच्छा आज का व्लॉग इतना ही था, तो अगर आपको मेरा व्लॉग अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कर दें, शेयर कर दें और सब्सक्राइब कर दें। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।